departmental में हमने क्या क्या देख लिया, एक बार फटाफट देख लेते हैं। हमने departmental समझ लिया कि सबसे पहले departmental होता क्या है। इसके बाद हमने क्या देखा था सर, एक कौन से खर्चे कैसे बांटने हैं, थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा आपको। इसके बाद सर एक सवाल किया था बेसिक सा, जिसके अंदर कैसे खर्चे को एलोकेट किया जाता है ये समझ में आया था, और ये सारी चीज़ें बेसिक बेसिक चीज़ें हमने देखी। और फिर हमने अगली क्लास के अंदर हमने क्या देखा, एक क्वेश्चन देखा जिसके अंदर हमने क्या देखा था कि किस तरीके से यहाँ पे प्रॉफिट वाला पार्ट जो स्टॉक रिजर्व होता है वो कैसे निकाला जाए। और स्टॉक रिजर्व हमेशा किस पे होगा, सेल्स पे नहीं होगा, हमेशा होगा कौन से पे, <coughs> ओपनिंग वाले पार्ट पे। और फिर आपके बुक का क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो कि थोड़ा सा सिंपल सा क्वेश्चन, मतलब दो बार हमने करा था ऑल्दो, लेकिन हो गया था ये। अब आज एक और सवाल देखेंगे एडवांस। जैसे हमने जो लास्ट क्लास के अंदर हमने देखा था ना रिजर्व वाला, उसी रिजर्व को अब एडवांस थोड़ा सा लेके जाते हैं, क्योंकि आपका जो मेन क्वेश्चन रहेगा ना, क्वेश्चन रहने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीजन रहेगा कि एडवांस जो पूरा क्वेश्चन में देखो ट्रेडिंग पी एंड एल आता है, सारे खर्चे डाल दोगे जहां जहां बोलेगा, जीपी निकाल दोगे, तो एडजस्टमेंट होता नहीं है इसमें। एडजस्टमेंट सिर्फ कहाँ होता है, उसके एक दूसरे को जब सेल आउट कर देते हैं ना, तो उसमें कितना प्रॉफिट निकालना है, जैसे कि लास्ट वाले क्लास में क्या था, बस वो हमें इसमें समझना होता है मेनली departmental में, जिसे इंटर ट्रांजेक्शन भी कहते हैं हम, स्टॉक रिजर्व कह लो। तो सर यहाँ पे देखिए हमारे पास दो डिपार्टमेंट है, एक बार पहले सवाल को पढ़ लेते हैं फिर उसके बाद फटाफट करते हैं। दो डिपार्टमेंट है, कहता है द फर्म आपका गिवन है Apex industry having two department, एक क्लॉथ डिपार्टमेंट है, एक टेलरिंग डिपार्टमेंट है। यानी सर ध्यान दीजिएगा, पहले जब तक सवाल समझ में नहीं आएगा होगा नहीं। एक डिपार्टमेंट ये रहा और एक डिपार्टमेंट ये रहा। ये क्या बेचता है सर, क्लॉथ, और ये क्या है, टेलर। और कई बार मैंने ऐसा देखा है, कई बार ऐसा होता है कि कपड़े वाले के पास जाओगे ना आप कपड़ा लेने के लिए, तो जब उससे पूछोगे ना आप कि सर इस कपड़े को तो ले लिया, अब इसको सिलवाना कहाँ है, तो बोलेगा हमारा ही टेलर है ना, वहां जाके सिलवा लो। ठीक है, वो दूसरे आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं, वहां जाके सिलवा लो, वहां पे ये बता देना, और या वहीं से बिल बना देते हैं। तो दो डिपार्टमेंट है, ये कपड़ा बेचेगा और ये सिलेगा। ठीक है, और कई बार ऐसा भी होता है कि भाई ये कस्टमर सीधा टेलर के पास आया, तो जब कस्टमर सीधा टेलर के पास आया तो बोले कोई कपड़ा उपड़ा आप रखते नहीं हो क्या? बोला हाँ हम रखते हैं। इसने यहाँ से मंगवाया कपड़ा और यहाँ पे रख लिया और इसको दिखा के यहीं पे सेल साल के खत्म कर दिया। तो एक तरीके से इस डिपार्टमेंट ने इसको कपड़ा बेच दिया है, होता है। और कई बार लोग बाग यहीं से आके डायरेक्ट सिलवा जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में क्या कहता है, tailor tailoring department gets all the requirement of cloth department at usually selling price. कहता है कि जो टेलिंग टेलरिंग डिपार्टमेंट है, जो भी डिपार्टमेंट से ट्रांजेक्शन करेगा सब सेलिंग प्राइस पे करेगा। From the following particular prepare departmental trading and profit and loss account, ये बनाते आ रहे हैं तो इसमें कोई नई बात है नहीं। कहता है स्टॉक ऑन 2016, ओपनिंग स्टॉक दे दिया इसने, परचेज आपको दे दिया इसने, सेल्स आपको दे दिया, तो आपको अच्छे से पता है कि कहाँ कहाँ दिखाना है। कहता है transfer of cloth tailoring department, कहता है टू क्लॉथ, टू का मतलब हमने ट्रांसफर किया है टेलरिंग डिपार्टमेंट में। सर टेलरिंग डिपार्टमेंट में ट्रांसफर किया है हमने, तो किसने ट्रांसफर, ये पचास हजार एक्स्ट्रा आ गया, किसने ट्रांसफर किया होगा? क्लॉथ डिपार्टमेंट ने किसको ट्रांसफर कर दिया? टेलरिंग। तो सर टेलरिंग डिपार्टमेंट के लिए परचेज होगा और क्लॉथ डिपार्टमेंट के लिए क्या होगा? सेल्स होगा। कहता है मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस जो है वो है हमारा, इसका अलग से दे दिया बारह हजार, ठीक है भाई इसी का, क्योंकि टेलरिंग का ही मैन्युफैक्चर होता है मेनली। सेलिंग एक्सपेंस दोनों का अलग अलग दे दिया, सवाल में कोई दिक्कत ही नहीं। स्टॉक क्लोजिंग का दोनों अलग अलग दे दिया, सवाल में कोई दिक्कत नहीं है। कहता है the stock tailoring department may be assume to consist 80% cloth and 20% other. कहता है जो इसका क्लोजिंग स्टॉक है ना, इस क्लोजिंग स्टॉक 15,000 में 80% तो वही वाला क्लोजिंग स्टॉक है जो हमने इससे लिया था, यानी 50,000 का सामान लिया था ना, उसका जो 15,000 में तो 80% वही है और 20% तो और इधर उधर के कोई क्लोजिंग स्टॉक पड़े होंगे। यानी कहने का मतलब इनका यह है कि 15,000 में 80% का मतलब कितना होता है सर? 12,000। 12,000 तो वही है जो कि सेम डिपार्टमेंट से इंटरचेंजेबल था और बाकी का जो था 20% कहीं और का होगा। आगे कहता है ये कंटिन्यू में general expense of business year comes to 23,000। General expense हुआ तो जनरल एक्सपेंस कहां पहुंचा देंगे, कुछ बता नहीं रहा तो जनरल पी एंड एल में चला जाएगा ये। 2015-16 में cloth department earn gross profit, कहता है क्लॉथ डिपार्टमेंट ना ग्रॉस प्रॉफिट कमाएगा 30% ऑन सेल। तो 2015-16 की बात कर रहे हैं हम, 16-17 में खड़े हैं, तो यानी पिछले साल भी कहीं ना कहीं ये यही काम कर रहे थे, पिछले साल भी यही काम कर रहे थे। तो सर इसने कहा कि जो भी क्लोजिंग स्टॉक होगा उस पर कंसिस्ट करेगा, तो ओपनिंग स्टॉक जो भी होगा, इसका ओपनिंग स्टॉक कितना है इसका 8,000, तो उसके ऊपर उसके अंदर भी स्टॉक जुड़ा होगा हमारा, 8,000 वाले पोर्शन पे भी जुड़ा होगा, तो उसके ऊपर भी हम रिजर्व निकालेंगे। यानी इस वाले सवाल को करने का मेन पर्पस क्या है, मैं क्लियरली ये चीज पहले आप समझो। पिछले वाले सवाल में सिर्फ क्लोजिंग स्टॉक पे रिजर्व निकालना सीखा था, यहाँ पे ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों पे निकालना सीखेंगे। तो इसके बाद कुछ सवाल और भी देख लेंगे हम इससे रिलेटेड। तो यहाँ पे दोनों पे होगा, क्योंकि पिछली बार सिर्फ एट द एंड में बताया था और ओपनिंग पे बताया ही नहीं था, और ओपनिंग स्टॉक शायद था भी या नहीं था मुझे याद नहीं है प्रॉपर, तो ये सिनेरियो था। तो हम फटाफट से एक department profit and loss general P and L जो बनाते आए थे वो बना देते हैं।
तो दो डिपार्टमेंट है, टोटल का कॉलम रहने ही देते हैं क्योंकि जर्नल अलग से ही बना रहे हैं हम। ये बना लेते हैं ट्रेडिंग और पी एंड एल, डिपार्टमेंट एक, डिपार्टमेंट दो, ठीक है। और इसी को कर लेते हैं कॉपी और ये आ गया दोनों डिपार्टमेंट। ये बन गया हमारा trading and profit and loss account, ठीक है। सर सबसे पहले opening stock to opening stock, opening stock क्या दे रखा है, साठ और अस्सी। ये है हमारा क्लॉथ, ये है टेलरिंग, ये है क्लॉथ, ये है टेलरिंग, तो साठ हज़ार और आठ हज़ार है। अच्छा, परचेज दे रखा है तीन चालीस, तीन चालीस और पाँच हज़ार। परचेज के बाद सेल्स दे रखा है, सेल्स दे रखा है चार लाख अस्सी हज़ार। अब ट्रांसफर कर रहा है तो आपको वेरी नो कि भैया टेलरिंग डिपार्टमेंट को कर रहा है तो ये तो बोलेगा भैया हमारा सेल्स है, है ना, और सेल्स कितना बोलेगा ये, और ये बोलेगा टू हमारा परचेज है, तो परचेज कितना बोलेगा ये। क्लियर, पहले ये वाला पॉइंट देख लो, ठीक है। एट द सेलिंग एक्सपेंस दे रखा है, सेलिंग एक्सपेंस हमारा कहाँ आएगा, पी एंड एल का पोर्शन होता है ना, सेलिंग एक्सपेंस तो प्रॉफिट एंड लॉस में आएगा। पहले मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस यहीं आ जाएगा। Manufacturing expense, sir manufacturing expense है कितना, बारह हज़ार। किसका है सर, सिर्फ टेलरिंग का है। इसके बाद आता है सेलिंग एक्सपेंस कितना है, पाँच हज़ार और दो हज़ार, तो यहाँ पे आएगा सेलिंग एक्सपेंस। सेलिंग एक्सपेंस कितना है सर, पाँच हज़ार और दो हज़ार। जनरल एक्सपेंस के लिए एक जनरल पी एंड एल बनाना पड़ेगा हमें, जो कि मैं यहाँ बना लेता हूँ। बड़ा छोटा सा बनता है वैसे जनरल पी एंड एल, क्योंकि एक ही दो आइटम तो जाना होता है। वर्किंग नोट हम पीछे कर लेंगे इसका। ये जनरल पी एंड एल बना लिया।
तो जनरल एक्सपेंस यहाँ आ जाएगा। सर जनरल एक्सपेंस कितना है? तेईस हजार। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? पहले देखो यहाँ तक हमने बेसिक बेसिक चीज़ें फिल कर लिया है, किसी को कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो अब जो है, जो स्टॉक रिजर्व निकलेगा, कहता है the stock in tailoring department में एज्यूम 80% क्लॉथ डिपार्टमेंट का। यानी सर टेलरिंग डिपार्टमेंट में देखा जाए तो एक तो ओपनिंग स्टॉक है सर, और एक देखा जाए तो क्लोजिंग है। ओपनिंग स्टॉक that is they रखा है आपको 8000 और क्लोजिंग स्टॉक that is they रखा है आपको 15000, यही है ना। तो इसका 80% हिस्सा ही जिसके ऊपर हमें क्या करना पड़ेगा, आपको जो हम रिजर्व निकालते हैं स्टॉक वो निकालना पड़ेगा। तो इसका 80% आ जाएगा 6400 रुपीज़ और इसका 80% आ जाएगा 12000 रुपये। पहले यहाँ तक बात तय करिए, समझ में आया। और कहता है कि पिछले साल हमारा ग्रॉस प्रॉफिट का जो मार्कअप था वो था 30% का। पिछले साल हमारा ग्रॉस प्रॉफिट था 30%। तो बताओ पिछले साल का स्टॉक कौन सा है, ओपनिंग वाला है या क्लोजिंग वाला है? कौन से वाला होगा? ओपनिंग वाला, क्योंकि ओपनिंग वाला पिछले साल का है, तो पिछले साल 30% कमाई होती थी। तो सर अगर मैं मार्जिन निकालूं यहाँ पे, तो मैं अगर इसके ऊपर कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, यहीं लिख देते हैं ना, क्योंकि ओपनिंग वाले का मैं इधर लिख दूं, इसको दोनों तरीके से कर सकते हैं। पहले मैं नई पेज पे आ जाते हैं, चलिए। यानी सर ओपनिंग स्टॉक जो है, ओपनिंग स्टॉक जो है कैलकुलेशन, सर ओपनिंग स्टॉक हमें दे रखा था 8000, हमने क्या करा 8000 का 80% निकाल लिया क्योंकि इसी के ऊपर है जो कि आया 6400। और सर स्टॉक रिजर्व निकाल लेते हैं, स्टॉक रिजर्व 64 पे 30% प्रॉफिट बोल रहे हैं तो डायरेक्ट 30% हम निकाल लेंगे, तो कितना आ जाता है ये स्टॉक रिजर्व? स्टॉक रिजर्व कितना आ जाता है? 1920। ठीक है, ये आ गया। अब आ जाते हैं सर दूसरे पे, sir closing stock. Sir closing stock जो था उस सवाल में दे रखा था कितने का, 15,000, इसके ऊपर 80% जब हमने निकाला तो रिजल्ट आया 12,000। लेकिन सर स्टॉक रिजर्व निकालने के लिए हमें क्या चाहिए?
स्टॉक रिजर्व निकालने के लिए क्या चाहिए? बारह हज़ार इंटू में जीपीआर चाहिए, जो प्रॉफिट का रेशो है। अब ध्यान से देखें, प्रॉफिट का रेशो जो यहाँ पे दे रखा है तीस परसेंट, वो तो पुराना है, और जबकि हमें कौन सा चाहिए, इस बार का चाहिए प्रॉफिट क्लोजिंग पे, तो इस साल का अप्लाई होगा। तो पहले हमें ग्रॉस प्रॉफिट निकालना पड़ेगा करंट ईयर का। तो हम एक काम करते हैं, पहले जीपी निकाल लेते हैं। तो जीपी के लिए सबसे पहले क्लोजिंग स्टॉक नहीं लिखा मैंने, इधर लिख देते हैं by closing stock. Closing stock कितने का है, एक लाख, और कितने का है, पंद्रह हज़ार, ठीक है। तो जीपी निकाल लेते हैं कितने, चालीस हज़ार, चार लाख पचास हज़ार, एक लाख, पाँच लाख पचास हज़ार, पाँच लाख पचास हज़ार, पाँच पचास में से माइनस कर दोगे साठ हज़ार और माइनस थ्री फोर्टी, तो डेढ़ लाख का आ गया यहाँ पे। दूसरे का भी निकाल ही लेते हैं, आठ तो नाइन्टी फाइव, और ये भी आएगा नाइन्टी फाइव, ये लॉस तो नहीं आ जाएगा कहीं, अस्सी हज़ार, नाइन्टी फाइव माइनस में आठ हज़ार, अच्छा आठ है वो, पाँच हज़ार है, बड़ा कम कम दे रखा है। एक बार डिजिट भी चेक कर लेना, पाँच हज़ार ही है ना ये, परचेज पाँच है पचास है, पाँच ही है, और पचास हज़ार दूसरे डिपार्टमेंट से, और ये बारह हज़ार, तो ये बीस हज़ार आ गया, ठीक है। अब मुझे बताइए, बड़ी सीधी सी बात है, जीपी से हमारा जो भी स्टॉक रिजर्व निकलेगा ऑलवेज जीपी से निकलेगा। तो जीपी हमें इसका जो इस स्टॉक में जुड़ा हुआ है, तो इसको बेचा किसने होगा, यहाँ पे सेल्स है और इसका क्लोजिंग स्टॉक है किसका, टेलर डिपार्टमेंट का। तो टेलर डिपार्टमेंट ने कहीं से खरीदा तो होगा, किससे खरीदा होगा, यानी सर क्लॉथ से खरीदा होगा। तो क्लॉथ डिपार्टमेंट ने जब टेलरिंग डिपार्टमेंट को बेचा होगा तो प्रॉफिट रख के बेचा होगा। तो हम ये निकालेंगे कि क्लॉथ डिपार्टमेंट कितना परसेंट प्रॉफिट रख के बेचता था। समझ में आ रही है बात आपको? अगर मैंने ये पता कर लिया कि क्लॉथ डिपार्टमेंट कितने परसेंट प्रॉफिट रख के बेचता था, तो वेरी सिंपल हम इसके ऊपर ये भी निकाल पाएंगे कि कितना परसेंट प्रॉफिट जुड़ा हुआ है, और जितना परसेंट प्रॉफिट जुड़ा हुआ होता है उसी को तो हम क्या कहते हैं सर, उसी को तो हम क्या कहते हैं, स्टॉक रिजर्व। तो हमें जीपीआर निकालना पड़ेगा, यानी सर इसका प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। तो जीपीआर निकालने के लिए क्या करेंगे सर, ग्रॉस प्रॉफिट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, जीपी रेशियो निकालने का फॉर्मूला होता है हमारा प्रॉफिट या gross profit divided by sales into में हंड्रेड। पिछले वाले सवाल में अगर हम ग्रॉस प्रॉफिट की बात करें तो कितना आ रहा है, डेढ़ लाख। कितना है हमारा, डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय सेल्स। अब सेल्स में आप ध्यान रखिएगा, जो सेल्स लेंगे ना वो टोटल सेल्स लेंगे जोड़ के, जो सेल्स लेंगे वो कौन सा लेंगे हम? टोटल सेल्स जीपीआर निकालने के लिए हम यूज करेंगे यहाँ पे। तो जब कभी भी होगा तो सेल्स के लिए हम क्या करेंगे, टोटल सेल्स लेंगे, उसी के हिसाब से जीपीआर निकाल लेंगे। तो टोटल सेल्स कितना बन रहा था हमारा, चार लाख पचास हजार। तो चलिए चार लाख पचास हजार इंटू में हंड्रेड, इंटू में hundred. Sir department first class नहीं, डिपार्टमेंट की ये थर्ड क्लास है, डिपार्टमेंट की फर्स्ट क्लास नहीं है, ये थर्ड क्लास है। अभी मैं हैंड रेज का डाउट लूंगा, पहले मैं अभी ये क्वेश्चन कंप्लीट कर लूँ, बस दो मिनट लगेंगे। तो डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय पैंतालीस हजार इंटू सौ, तो ये आ गया हमारा कितने percent, thirty three point three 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 percent. और इसको साधारण शब्दों में बोल दें तो एक बटा यही होता है, इसको क्या बोल देते हैं हम, वन बाय थ्री। यानी सर इस वाले प्रॉफिट में बारह हजार का जो क्लोजिंग स्टॉक है टेलरिंग डिपार्टमेंट के अंदर, उसमें एक बटा तीन भाग प्रॉफिट है, तो एक बटा तीन निकाल देंगे तो कितना आ जाएगा बताइए, कोई दिक्कत? कितने आ गए, चार हजार रुपये। यानी सर स्टॉक रिजर्व की अगर हम बात करें, अगर हम स्टॉक रिजर्व की बात करें तो स्टॉक रिजर्व दोनों साइड है, जो ओपनिंग वाला है वो इधर आ जाएगा और जो क्लोजिंग वाला है वो किधर आ जाएगा, इधर आ जाएगा। तो हम दोनों साइड ना दिखा के हम क्या करेंगे, एक नेट अमाउंट भी दिखा सकते हैं। ऑल्दो आप दिखा सकते हो दोनों साइड, और नहीं तो हम नेट अमाउंट भी दिखा सकते हैं। कैसे दिखा सकते हैं, टू स्टॉक रिजर्व। सर इधर वाले का हम ले लेते हैं, उसमें से पहले इधर वाले का ले लेते हैं, तो इधर वाले का कौन से वाला आएगा, इसके ऊपर जो निकलेगा, जो कि कितना आया था चार हजार, माइनस इधर वाले का कितना आया था उन्नीस सौ बीस। यानी आप ये भी कर सकते हो सिंपली, क्योंकि आप किताब में देखोगे तो ये पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। नहीं तो आप क्या करो, इधर वाले का इधर दिखा दो और इधर वाले का इधर दिखा दो, बहुत सिंपल सी बात है। तो चार हजार माइनस में उन्नीस सौ बीस, दो हजार अस्सी। अब यहां से क्या निकाल लेते हैं हम, नेट प्रॉफिट निकाल लेते हैं। सवाल एंड ही हो गया हमारा ये। तो बाय साइड में जीपी आ जाएगा हमारा कितना, डेढ़ लाख रुपए और बीस हजार रुपए, डेढ़ लाख और बीस हजार। यहां से नेट प्रॉफिट आ जाएगा तो बीस एक पैंतालीस और अठारह, एक पैंतालीस और अठारह। अब ये जो प्रॉफिट है इधर बाय साइड में लिख देंगे सर, बाय नेट प्रॉफिट। अब दोनों का लिखना है हमें, किसका, क्लॉथ का भी और टेलरिंग का भी। तो क्लॉथ वाले का है एक पैंतालीस और टेलरिंग वाले का कितना है हमारा अठारह। तो अगर हम इसको देखें एक पैंतालीस और प्लस में अठारह, तो सर एक तिरसठ बन रहा है ये। एक तिरसठ के बाद फाइनली नेट प्रॉफिट हमारा कंबाइंड बन जाएगा वन सिक्सटी थ्री वन सिक्सटी थ्री माइनस में क्या करेंगे? तेईस हज़ार और माइनस में बीस अस्सी। तो ये आ गया एक सैंतीस नौ सौ बीस, एक सैंतीस नौ सौ बीस, टू नेट प्रॉफिट। मैं अगेन एक चीज़ क्लियर कर दूं आपको कि जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक में पड़ा हुआ स्टॉक है उसी के ऊपर रिजर्व का कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है। जो बिक गया उसके ऊपर अप्लाई, क्योंकि जो बिक चुका है वो कहीं ना कहीं प्रॉफिट में एडजस्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली। तो स्टॉक रिजर्व जब भी निकालेंगे किस पे निकालेंगे हम? तो अभी हमने क्या सवाल में देखा, एक ने दूसरे को बेचा। कई बार ऐसा होगा ये इसको बेच रहा है और ये इसको भी बेच रहा है, तो थोड़ा सा क्या होगा, कॉम्प्लिकेशन और बढ़ जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि इसने इसको बेचा तो सिंपल कर लिया, अब क्या करेगा ये भी इसको, दोनों आपस में एक दूसरे को बेचेंगे तो इंटर स्टॉक हो जाएगा वहां पे, एक उसको बेचा, तो सिंपल सी बात रहेगी दोनों में से प्रॉफिट निकाल निकाल के फिर हम कर लेंगे वहां पे, ठीक है ना। तो ये सवाल था एक आपके सामने जो कि तीन था, किताब का क्वेश्चन नहीं है, ऐसे जनरल क्वेश्चन दिया ताकि आपको स्टॉक रिजर्व निकालना आएगा। Sir live record, live recording में ना कुछ थोड़ा सा एरर है, आपको वो क्लासेस ना इन कंटेंट में जाके देखना है, कंटेंट से आपको मिल जाएगा। लाइव रिकॉर्डिंग में ब्रांच के नाम ही डाला हुआ है, मैंने अभी भी नोटिस किया है, आ, तो आप उसमें कंटेंट में जाओगे तो वहाँ departmental मिल जाएगा आपको, ठीक है। बता दीजिए इसमें कोई डाउट है तो आप बता दीजिए, आप जिसका जो डाउट है इसमें बता दीजिए। कोई डाउट है इसमें? एक सेकंड दीजिए, मैं दूसरे सवाल आपके सामने लेके आऊँ। आपके बुक का ही क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे।